भारत में पिछले 24 घंटे में क्रोना के 56,211 मामले सामने आये हैं जिसके बाद भारत में कुल क्रोना मरीजों की संख्यां बरकर 1,20,95,855 हो गई आपको बताते हैं कि बढ़ते क्रोना ने सबसे ज़्यादा परेसान महराश्ट को किया है जब एस्टार्ट हुआ था उस वक्त भी और आज भी क्रोना के संक्रमितों की 24 घंटे के मामले में 60% के करीब महराश्ट के मामले सामने आते हैं और इस वज़े से उद्धव ठाकरे सरकार लगातार प्रियास कर रही है कि क्रोना को रोकने के लिए और कहा जा रहा है कि उद्धव ठाकरे चाहते हैं पूरे महराश्ट में लगा दिया जाए लेकिन केंद सरकार इसकी इजाजत नहीं देने वाली है क्योंकि केंद सरकार का मानना है कि क्रोना को रोकने का सबसे कारगर उपाय मास्क लगाना और दो गज की दूरी अपनाना है ना कि लॉक्डाउन करना लॉक्डाउन करने से अर्थ विवस्था को नुक्सान होता है जो की मोधी सरकार बिल्कुल नहीं चाहती इसलिए हम आपसे कहेंगे कि अगर जरूरी हो तभी घर से बाहर निकलें और अगर निकलें तो मास्क लगा कर निकलें दो गज की दूरी को जरूर अपना है ताकि करोना को मात दिया जा सके नमस्कार